Hello friends, welcome back to my channel Charu stitch creation. So friends, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वेलवेट के ब्लाउज की मोहरी का डिज़ाइन। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखिए मैंने ब्लाउज की जो स्लीव्स है उसकी कटिंग करके रखी हुई है पफ स्लीव्स के लिए। तो यहाँ पर मैंने एक पट्टी भी इस तरह से निकाली हुई है। तो अब यहाँ पर मैं इस तरह से तिरछा लगाऊंगी इस लेस को। देखिए आप किस तरह से मैं इस लेस को इसमें तिरछा लगा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे लाइन ड्रॉ करी है लगभग डेढ़ इंच की दूरी पर। तो आप इसे अपने अकॉर्डिंग करें, जैसे आप इसमें हाफ हाफ इंच की दूरी भी कर सकते हैं, एक इंच की दूरी भी कर सकते हैं। तो इस तरह से मैं यहाँ पर इस लेस को इसमें अटैच कर रही हूँ। और यहाँ पर मैंने इस तरह से इस लेस को अटैच कर दिया है। अब हमें लेना है यहाँ पे देखिए इस तरह से डोरी। तो जो ये वही डोरी है जो हम ब्लाउज की नेक में जो है यूज़ करते हैं जो है नॉट के लिए। तो यहाँ पर देखिए मैं एक इंच का निशान लगा रही हूँ। तो इस तरह से एक इंच का निशान लगा लीजिए, या फिर आपको जितनी भी इसकी लंबाई रखनी है आप उतनी रख सकते हैं। पर मैंने यहाँ पे एक इंच पे निशान इस तरह से लगा लिया है और इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। बाद में ये जो है चौक मिट जाएगी। तो इस तरह से मैंने इसमें एक लाइन ड्रॉ कर ली। अब हमें जितना भी आपको इसमें दबाव रखना है, दबाएंगे आप जितना स्लीव्स को की मोहरी में आपको दबाव रखना है उतना छोड़कर आगे की तरफ मैंने देखिए इस तरह से इस लेस को रखा, इस तरह से इसे टर्न किया। तो इस तरह से यहाँ पर मैं एक डोरी वाली जो पाइपिंग आती है किनारी से वो बना रही हूँ। तो फिर से मैंने इस तरह से इसे टर्न किया और फिर से इस तरह से। तो देखिए मैं इसमें इस डोरी को मैंने कट नहीं किया है, इस तरह से मोड़ मोड़ कर मैं इसमें अटैच कर रही हूँ। तो इस तरह से यहाँ पे ये डिज़ाइन बन जाएगा और इस तरह की डोरी का यूज़ भी बहुत अच्छा इसमें हो रहा है। तो आप देखिए इस तरह से, और आप यहाँ पर देख सकते हो जैसे मैंने ये ब्लाउज का पीस लिया है वेलवेट में है और इसमें मैंने गोल्डन कलर की लेस का यूज़ किया है, इस तरह से उसमें डिज़ाइन बनाया है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर की डोरी का यूज़ किया है इस डिज़ाइन को बनाने के लिए। तो इस तरह से हमें यहाँ पे इस डिज़ाइन को बना लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से डिज़ाइन बन चुका है। अब हमें लेनी है फिर से मेहरून कलर की डोरी। तो यहाँ पे मेरे ब्लाउज का जो कलर है, स्लीव्स का जो कलर है, जो बेस कलर है वो है मेहरून। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर अंदर की तरफ के लिए इस तरह से मेहरून डोरी ली है। तो अब मैं इस डोरी को अंदर की तरफ इस तरह से देख सकते हैं आप कैसे मैं इसे लगा रही हूँ। मैं इसे भी कट नहीं कर रही हूँ, सीधे सीधे इसमें इस तरह से राउंड करके लगा रही हूँ। तो इस डिज़ाइन को आप अपनी स्लीव्स की मोहरी पर, लॉन्ग स्लीव्स की मोहरी पर या फिर पूरे वेलवेट के सूट की मोहरी पर भी आप बनाएंगे, बहुत ब्यूटीफुल लगता है, बहुत सुंदर लगता है। या फिर आप अपने afgani salwar की मोहरी पर भी इसे बना सकते हैं।
बहुत ही सुंदर लुक क्रिएट करता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह से अंदर की तरफ इसे लगा लिया है। टर्न कर करके मैं इसे लगा रही हूँ, इसे मैंने कट नहीं किया है। तो इसका फाइनल लुक अभी ऐसा है। अब मैं यहाँ पे इसके ऊपर देखिए आप इस तरह से ये दिखाई दे रहा है। तो अब मैं इसके ऊपर रखूंगी अस्तर जो मैंने इसके लिए कट करके रखा हुआ है। और अब हमें लेनी है इसके लिए लाइनिंग। तो यहाँ पर आप देखिए मैंने इसके ऊपर इस तरह से इसे रख लिया है। कपड़े को पलट लेंगे और पलटने के बाद यहाँ पर आप देखिए इस तरह से सिलाई दिखाई दे रही है। तो इसी सिलाई के ऊपर हमें इसे एक बार और सिलाई लगा लेनी है। और इस तरह से सिलाई लगाने के बाद आप देखिए इसे मैं खोल के दिखाती हूँ इस तरह से। अब हमें अस्तर की साइड पे सिलाई मारनी है। अस्तर की साइड पे एक टॉप स्टिच लगा लें, जो भी नीचे का कपड़ा है वो अस्तर की तरफ रहेगा। तो इस तरह से हमें एक टॉप स्टिच लगा लेनी है। और इस तरह से टॉप स्टिच लगाने के बाद फिर इसे फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो ये देखिए मैंने इसे इस तरह से फोल्ड किया। अब इसके ऊपर फिर से एक सिलाई लगा लें जिससे ये कपड़ा बैठ जाएगा। और यहाँ पे मैंने टॉप स्टिच लगा ली है, एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लिया है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे की साइड पे फिनिशिंग आई है। अब हमें यहाँ पे इसकी दूसरी साइड पे इस तरह से कपड़े को फोल्ड करके स्टिच लगा लेनी है। आप यहाँ पर कोई भी ट्रायंगल लेस ले सकते हैं इसे और ज़्यादा डेकोरेट करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने केवल इतना ही इसे डेकोरेट किया है और इस तरह से यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पर आप देखिए अस्तर थोड़ा बड़ा है तो हमें इसे थोड़ा कम कर लेना है। इस तरह से इसे कट करके इसे थोड़ा कम कर लें। और जो मैंने ये डिज़ाइन बनाया है ये हाथों में चुभता भी नहीं है और कोई ईचिंग नहीं होती है, तो कंफर्टेबल है, अच्छा है। तो यहाँ पर आप देखिए मैंने इस तरह से कट कर लिया। अब हमें इस तरह से अस्तर को ब्लाउज के संग, ब्लाउज की मोहरी के संग इस तरह से अटैच करना है। और आपको यहाँ पे जितना भी आपको दबाव छोड़ना है आप उतना छोड़कर इससे आगे की तरफ आप यहाँ पे प्लेट्स डाल दें। तो यहाँ पे इस तरह से मेरी पफ वाली स्लीव्स रेडी हो जाएगी। तो इस तरह से हमें यहाँ पे प्लेट्स डाल लेनी है। और यहाँ पे हमारी प्लेट्स डल चुकी हैं। फिर से इसे पलटेंगे। तो अब यहाँ पर देखिए अस्तर की साइड पे फिर से मैं यहाँ पे एक सिलाई लगा लूँगी। और इस तरह से सिलाई लगाने के बाद फिर से इसे पलटें इस तरह से और जो हमारा डिज़ाइन है वो हमारे ब्लाउज़ के ऊपर की तरफ इस तरह से आ जाएगा और एक टॉप स्टिच लगा लें। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन तैयार है। इसका फाइनल लुक कुछ इस तरह से है और ये आप अपने किसी ब्राइडल ब्लाउज़ में भी इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और बेल आइकन को भी एक बार ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे मेरी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे।
और इस वीडियो के ऊपर मैंने आई बटन में और वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं, तो वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। और आज के लिए इतना ही, तो मिलती हूँ आपसे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.